क्वेश्चन नंबर 14 हमें गिवन है x under root one plus y plus y under root one plus x is equal to zero और हमें प्रूव करना है कि d y over d x की वैल्यू हमारी माइनस वन ओवर में वन प्लस एक्स की पावर टू आएगी। तो पहली चीज़ जो आपके दिमाग में आ रही होगी वो ये आ रही होगी कि हम इसमें इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करते हैं और d y over d x की वैल्यू निकालते हैं और ये प्रूव कर देंगे, है ना। बट ऐसा मत करना, चाहो तो करके ट्राई कर लो एक बार, लेकिन आंसर ये नहीं आएगा। ठीक, हम d y over d x की वैल्यू आराम से फाइंड कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, बट आंसर ये नहीं आएगा, आंसर कुछ और आएगा, क्योंकि ना हमें यहाँ पे d y over d x find करने को नहीं कहा गया है, हमें प्रूव करने को कहा गया है कि d y over d x की वैल्यू ये आएगी। जब प्रूव के क्वेश्चन आता है ना तो हम क्या करते हैं, हम इसका हिंट लेते हैं, जो भी प्रूव में हमें गिवन होगा उसका हिंट लो और सॉल्व करो, तब आपका आंसर ईजिली आ जाएगा। ये कुछ नया है, कुछ नया सीखेंगे इसमें हम। पहली बात तो ये कि यहाँ पे अंडर रूट कुछ दिख रहा है, अंडर रूट यहाँ पे है नहीं, यहाँ पे अंडर रूट है, इसको गायब करते हैं। कैसे गायब करें अंडर रूट को? स्क्वायर कर दो। तो क्या मैं यहाँ पे स्क्वायर कर दूँ बोथ साइड, तो अंडर रूट हट जाएगा? नहीं हटेगा। क्यों? इसको मान लो ए, इसको मान लो बी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा, A square plus B square plus two A B, है कि नहीं? ए स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा, A square plus B square plus two A B. जो ये टू ए बी है यहाँ पे वापस से हमें अंडर रूट के फॉर्म में मिल जाएगा। तो ऐसा नहीं करने वाले हम कि हम इसको स्क्वायर कर देंगे। तो हम क्या करेंगे, हम कुछ ऐसा करेंगे कि ना x under root one plus y को आप लिख सकते हो, इसको इस साइड ले आओ, minus y under root one plus x, एक ही बात है। यहाँ पे ज़ीरो था, इसको हम इस साइड ले आए तो नेगेटिव हो गई। अब करो स्क्वायर बोथ साइड, तो ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, करो तो क्या आएगा हमारे, हमारे पास x का मिलेगा एक्स स्क्वायर और अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल तो वन प्लस वाई मिलेगी, इज इक्वल टू माइनस है तो माइनस का स्क्वायर क्या होता है हमारा, पॉजिटिव होता है, तो हमें क्या मिलेगा y square one plus x, है कि नहीं, ये वैल्यू मिलेगी। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट करने का सोच रहे होगे कि अब इसे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं हमारा आंसर आ जाएगा, लेकिन आ जाएगा, बट क्या करने वाले हम, पहले इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करो इसको, x square into one x square plus x square y is equal to y square plus y square x. यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, वाई स्क्वायर साइड ले आओ, क्या फ़ायदा मिलेगा, देखो x square minus y square हो गया, यहाँ पॉजिटिव था इधर नेगेटिव हो गया, is equal to y square x इस साइड ले आओ माइनस एक्स स्क्वायर वाई, एक ही बात है, है कि नहीं।
इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से क्या आएगा मेरे पास, x square minus y square is equal to, common है कुछ यहाँ पे, बिल्कुल कॉमन है, एक्स इंटू वाई कॉमन आ रहा है, तो एक्स वाई कॉमन निकाल लो, तो हमें क्या मिला, वाई माइनस एक्स। कुछ कैंसिल हो रहा है, हो रहा है, ध्यान से देखो, a square minus b square क्या होता है हमारा, a square minus b square हमारा होता है ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी, है ना। तो यहाँ लिख सकते हैं हम एक्स प्लस वाई इंटू में x minus y is equal to, अगर मैं यहाँ से माइनस कॉमन निकालता हूँ तो माइनस एक्स वाई ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई आएगा, है कि नहीं, माइनस मल्टीप्लाई कर दो सेम बन जाएगा। तो इससे क्या फ़ायदा हुआ, सेम सेम कैंसिल कर दो कैंसिल, तो हमें क्या वैल्यू मिल रही है, हमें मिल रही है x plus y is equal to minus x y. Y यहाँ पे है, वाई यहाँ पे है, एक्स यहाँ पे है, तो कॉमन निकाल लेते हैं वाई और वाई में से, तो वाई माइनस का है इधर ले आओ तो प्लस का एक्स वाई, एक्स इस साइड ले जाओ is equal to x, y common निकल जाएगा यहाँ से, तो वाई इज इक्वल टू आ गया हमारे पास, वाई कॉमन निकाल लो one plus x is equal to, ये माइनस का होगा, माइनस का एक्स, पॉजिटिव था नेगेटिव हो गया इस साइड आके, फिर हमें वाई की वैल्यू मिल रही है माइनस एक्स ओवर में वन प्लस एक्स। अब आप d y over d x निकाल लो, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो बोथ साइड, तो on differentiating both side with respect to x, तो क्या वैल्यू मिलेगी, वाई की मिलेगी d y over d x is equal to, इसको यू लेट कर लो, इसको वी लेट कर लो, फॉर्मूला ये रहा u dash v minus v dash u over v square, तो माइनस रहने देते हैं पहले, तो माइनस बाहर निकाल लो, पहले इसको डिफ्रेंशिएट करो, यू डैश करना है हमें, एक्स का आता है वन, तो वन इंटू में वी, वी हमारा वन प्लस एक्स है, फिर क्या करेंगे हम, फिर हम माइनस करेंगे, तो माइनस करो इसमें, तो माइनस क्या करना है हमें, minus v dash u, v क्या है हमारा वन प्लस एक्स को करो डिफ्रेंशिएट, तो वन आएगा हमारे पास, इंटू में यू, यू क्या हमारा एक्स है, तो माइनस एक्स ओवर में वी स्क्वायर, वी क्या हमारा वन प्लस एक्स का whole square, one plus x का होल स्क्वायर, वी का हमने होल स्क्वायर कर दिया। हमारा आंसर आ चुका है, बिल्कुल आ चुका है, बस थोड़ा इसको और सॉल्व कर लो। तो डी वाई ओवर में डी एक्स की वैल्यू हमारी आ रही है माइनस ब्रैकेट में क्या है हमारे पास वन इंटू में वन, तो one plus x minus x over में वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square, x x cancel, तो हमें क्या मिला, हमें ये मिल गया माइनस वन ओवर में वन प्लस एक्स की पावर टू। ओके, तो दिस इज आवर आंसर, हमें प्रूव करना था, हेंस प्रूव।